ओम शांति। मेरा शरीर का नाम सुनीता देवी है। मैं मंडी हिमाचल से हूँ। 2009 से मैं पहली बार माउंट आबू गई और उसी दौरान से मैं लगातार स्टूडेंट बन गई। बाबा का ज्ञान तो मुझे जैसे पहले प्रदर्शनी पे मिला, लेकिन उसके बाद बाबा ने मुझे ऐसे सीन दिखाना चालू किया जिसके बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं था। लेकिन फिर धीरे धीरे जैसे मेरा सेंटर पे आना हुआ तो मैं दीदियों से पूछती थी कि दीदी मुझे ऐसे सीन दिखते हैं, तो दीदियों ने बोला कि आपको बाबा कुछ सीन ऐसे दिखा रहे हैं, तो वैसे ही चालू रहा। फिर जैसे ही मैं 2010 पे जो है मेरी पीआईडी सर्जरी हुई, अचानक परिस्थिति आई तो हॉस्पिटल में मुझे लेके गए। मेरी सर्जरी जो है इतनी बड़ी थी, तीन सर्जरी की जो है एक सर्जरी हुई, डॉक्टरों का मानना था। लेकिन डॉक्टर ने बोला कि आपकी बचने की उम्मीद हमें नहीं थी, लेकिन आप फिर भी बचे। तो मेरे साथ तो जैसे बाबा थे, मतलब मैं हमेशा फील करती थी ब्रह्मा बाबा जैसे मेरे सराहने के पास बैठे हैं, पाँव के पास बैठे हैं। बाबा का हाथ जो है जैसे मेरे यहाँ सिर पे होता था। तो मुझे नहीं लगता था कि मैं जैसे लास्ट स्टेज में हूँ, लेकिन मेरे घर वाले मायके वालों को हमेशा यही लगता था कि कब जैसे कॉल आएगा कि उस लड़की ने शरीर छोड़ दिया। लेकिन मैं तो बाबा पे बिल्कुल खोई रहती थी और इतना खुश थी कि मुझे नहीं लगा कि मेरा जो है इतना बड़ा ऑपरेशन हुआ है, मुझे कुछ भी फील नहीं होता था। उसके बाद जो है शरीर में कुछ ना कुछ परिस्थिति आती थी, कुछ तकलीफ़ ऐसे होती थी बहुत ज़्यादा, तो हॉस्पिटल तो जाना होता था। फिर बाद में जो है मुझे क्लास तो रोज़ करती थी, लेकिन ऑपरेशन के बाद जो है मेरी मुरली क्लास छूट गई। तो दीदियाँ मुझे बहुत सपोर्ट करती है, आज भी मुझे वो याद है। तो दीदियाँ बोलती सुनीता बहन आप जो है टोली खाने आया करो वीरवार को बस। तो मैं वही किया, बच्चे को भेजती या दीदियाँ मुझे किसी ना किसी के हाथ टोली भेजती, तो वो टोली मेरे लिए गोली का काम कर गई और मैं बिल्कुल ठीक होती गई। लेकिन 2016 पे जो है मुझे रसौली हुई, तो मैं उस टाइम तो रेगुलर स्टूडेंट बन गई, रोज़ मुरली सुनती थी। लेकिन दीदी ने बोला आपको सोमान का अभ्यास करना है, और सूरज भाई के तो मैं बहुत सारे अनुभव सुनती हूँ, डॉक्टर सचिन भाई के। फिर मैंने सोमान के अभ्यास चालू किया, अमृत वेला मुरली हो तो मैं नहीं छोड़ती थी। फिर सोमान का लिखने का चालू किया, मैंने 108 बार लिखा, रोज़ अमृत वेले से पहले लिख लेती या अमृत वेले के बाद लिखती। फिर उसका जो है बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ, जैसे मैं चलती फिरती रात को सोती बार बार सोमान का अभ्यास वही जैसे मेरे दिमाग में छा गया। तो पाँच छः महीने बाद जो है मेरा 2017 में जो है अल्ट्रासाउंड हुआ, तो डॉक्टर ने देखा अल्ट्रासाउंड में जो रसौली बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, जीरो हो गई थी। तो डॉक्टर बहुत खुश हुए, बोला आपकी रसौली जो है ख़त्म हो गई, लेकिन आपकी बड़ी सर्जरी हुई है, उससे जो है आपको अपना ध्यान रखना है। फिर 2019 में जो है दोबारा मुझे एक नहीं दो दो रसौलियाँ हो गई। तब तो मुझे यहाँ मंडी हॉस्पिटल से सीधा रेफ़र कर दिया गया। मेरे लिए तीन ऑप्शन दी गई, या एम्स चले जाओ या फिर पीजीआई या फिर आर्मी हॉस्पिटल। तो मैंने चूज़ पीजीआई को किया, मैं पीजीआई में दिखा लूँगी। तो पीजीआई दिखाया तो वहाँ पे हम मार्च 2020 पे गए थे, सात आठ मार्च को। तो वहाँ से मुझे दो हफ्ते की दवाई दी गई, लेकिन बोला आपको मार्च तेईस चौबीस को आना है वहाँ पे। लेकिन जैसे ही पहला लॉकडाउन हुआ तो हम तो घर में थे, जाना था चंडीगढ़, लेकिन जैसे ही वो लॉकडाउन हुआ तो मुझे तो ऐसा लगा कि ये जो है लॉकडाउन सिर्फ मेरे लिए लगा है, क्योंकि आज तक कोई लॉकडाउन नहीं हुआ, मैं सोना नहीं था। तो मैंने बाबा को बोला, बाबा इसमें जो है मेरा कल्याण है, बाबा का, बाबा के बच्चों का हमेशा कल्याण होता है, तो इसमें मेरा भी कल्याण है इस लॉकडाउन में। तो मैंने ये नहीं सोचा कि मुझे चंडीगढ़ जाना है या मेरा क्या होगा, कुछ नहीं सोचा, बस यही सोचा बाबा ज़रूर कोई अनुभव कराएगा मुझे, मुझे योग करना है। और योग मैंने इतना किया, क्लास इतनी सुनी, मतलब पाँच छः घंटा मैंने अपने चार्ट को बढ़ाया, मुरली क्लास, अमृत वेला, योग जो जब भी टाइम मिलता मैं सीधा बाबा के कमरे में बैठ जाती योग करने। तो उसके बाद फिर आठ नौ महीने हो गए, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं हुआ। फिर भी घर वालों का था कि भी ट्रीटमेंट चली है चंडीगढ़ से, तो फिर ऑनलाइन ट्रीटमेंट चला, बोला आप ऑनलाइन ट्रीटमेंट ले लो, तो फिर हमने ऑनलाइन ट्रीटमेंट लिया। तो वहाँ से पीजीआई का था कि बोला ऑपरेशन तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि मेरा अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन हर चीज़ हुआ। तो बोला बेटा अल्ट्रासाउंड आपको करना पड़ेगा और आपको पीजीआई आना होगा और आपकी सर्जरी होगी। तो फिर घर वालों ने डिसाइड किया कि हमने जो है प्राइवेट में ही हॉस्पिटल दिखा लेते हैं और वहाँ पे सर्जरी करा लेते हैं। तो फिर प्राइवेट हॉस्पिटल में हम गए, वहाँ पे दिखाया। वहाँ पे जो है मेरे मुंह से ऐसे अचानक निकल गया, तीन अगस्त को मेरा ऑपरेशन था, तो दो अगस्त को हम कोरोना टेस्ट सारे टेस्ट कराने गए थे। तो मैं डॉक्टर को बोला डॉक्टर पहले मेरा अल्ट्रासाउंड नहीं होगा। तो बोला क्या आप कोई गोली खा के आए हैं? तो मैंने बोला नहीं, मैंने गोली नहीं खाई। बोला ऐसा हो ही नहीं सकता, आपने ज़रूर कोई आयुर्वेदिक गोली खाई होगी तभी आप इतने विश्वास से बोल रहे हैं। तो मैंने बोला नहीं, मैंने तो सिर्फ ऊपर वाले की गोली खाई है और मैंने कुछ नहीं खाया है। तो बोला ठीक है, आपकी विश्वास है इतना है तो हम आपके लिए अल्ट्रासाउंड कर लेते हैं। तो अल्ट्रासाउंड करने डॉक्टर गए, तो जब अल्ट्रासाउंड से आए तो डॉक्टर हैरान थे, बोला आपका ऑपरेशन कैंसल, आप बिल्कुल ठीक हैं और आपको हम यहाँ से वापस भेज रहे हैं, बिल्कुल एक गोली, एक बिना एक गोली के, आपको कुछ नहीं हुआ है, आप बिल्कुल ठीक है। और बोला आपका चेहरा तो ऐसा लगता है हमेशा कि आप बिल्कुल ठीक हैं, स्वस्थ हैं, किसने बोला आपको बीमार है। तो डॉक्टर को भी लगता है कि मतलब कुछ है इनमें, वो पावर बाबा ने दी हमें, बाबा ने हमें ऐसा बनाया कि हम बीमार होते हुए ऐसे नहीं लगते कि हम बीमार हैं। बाबा के साथ जो है मेरे बहुत सारे अनुभव हैं, लेकिन अब भी का है अनुभव कुछ दो महीने पहले का, तो मेरे युगल जो है ज्ञान में नहीं चलते, घर वाले कोई नहीं चलते, लेकिन मैं घर से अकेली ज्ञान में चलती हूँ। लेकिन परिवार मेरा बहुत अच्छा है, बहुत सहयोगी है। तो उनकी ड्यूटी जो है श्रीनगर पे है, तो उन्हें बाबा पे बहुत विश्वास है, क्योंकि मैं सारे अनुभव शेयर करती हूँ घर वालों से। तो उनका जो है हथियार का कुछ पीस जो है गुम हो गया वहाँ ड्यूटी पे। तो मुझे कॉल किया शाम को, बहुत टेंशन में थे, बोला मेरा जो है कुछ हथियार का सामान गुम हो गया, लेकिन आपको बाबा के बोल के वो सामान ढूंढना है। तो मैं तो हंसने भी लगी मजाक में कि मैं कैसे ढूंढूंगी, मैं कोई जोशी अंतर्यामी नहीं हूँ जो मैं आपका सामान ढूंढूं, मैं घर में हूँ। तो मैंने बोला लेकिन आपको योग करना होगा, बाबा को याद करना होगा आपको भी। बोला ठीक है। तो मैंने बोला दो ही संकल्प हम रात को सोने से पहले लेंगे कि बाबा जहाँ वो सामान गिरा है हमें वहीं सीधे सीधे सुबह लेके चलना, या फिर जिन आत्माओं को सामान मिला है वो आत्मा जो है हमें वापस कर दे, क्योंकि एयरपोर्ट से जो है हेडक्वार्टर छः सात किलोमीटर दूर था। तो वो सामान लाने वहाँ गए थे, बोला वहाँ और हेडक्वार्टर दोनों जगह सामान ढूंढा, लेकिन सामान कहीं नहीं मिल रहा था। बोला एक कमरा बच्चा है लास्ट ऑप्शन, अगर वहाँ हो सकता है या किसी को मिल गया होगा, कुछ पता नहीं मुझे। लेकिन मैं बाबा पे मुझे इतना विश्वास था, मैं बाबा को हक से बोलती हूँ, दिल से बाबा से ऐसा कनेक्शन है, कुछ भी बात होती है बाबा को शेयर करती हूँ, शाम को बस पूरा सुनाना बाबा को। तो उस दिन भी बाबा को यही बोला, बाबा अगर इस आत्मा को आपको निश्चय बुद्धि बनाना है ना, तो आपको तो इस आत्मा का सामान दिलाना पड़ेगा। तो मैंने बोला बाबा को, अमृत बेला भी बोला, शाम को भी बोला। फिर जब सुबह अमृत बेला के बाद मैं पाँच बजे दोबारा बाबा रूम में बैठी, बाबा को बोला बाबा अब आ जाओ मेरे शिव बाबा और चलो उस आत्मा का वो सामान ढूंढने। तो जैसे मुझे सामने अंधेरा कमरा दिखता है, मैं ऐसे बाबा पे खोई हूँ, तो वहाँ पे वो आत्मा मुझे वर्दी पहने हुए दिखती है, वहाँ कमरे में दिखती है बिल्कुल, और ऐसे जैसे नीचे से वो सामान लेके उठा रही और ऐसे देख रही है, हाथ में मुस्कुरा रही थी। तो मुझे जैसे पता चल गया कि बाबा ने जो सीन दिखाया उस आत्मा को सामान उस कमरे में मिलेगा, और मेरा मोबाइल जो है वहाँ पे बाबा के सामने ही था। जैसे मुझे टच हुआ, बाबा बोल रहा है मैसेज कर दे। मैंने पौने छः मैसेज किया अपने युगल को और बोला आप जाओ उसी कमरे में आपका सामान मिलेगा। तो वो तो ड्यूटी थी साढ़े पाँच से साढ़े आठ बजे, उन्होंने मैसेज साढ़े सात बजे पढ़ा। तो जैसे ही मैसेज पढ़ा साढ़े आठ बजे ड्यूटी से उतरे और सीधे दो भाइयों को लेके गाड़ी लेके वहाँ से छः सात किलोमीटर जो है हेडक्वार्टर चले गए एयरपोर्ट से। तो दो भाई पहले कमरे में गए, वो दो भाइयों को सामान नहीं मिला, लेकिन उसी आत्मा को सामान उसी कमरे में मिला जहाँ मुझे वो सीन दिखा था। तो फिर जब सामान मिला सीधा मुझे कॉल किया, बोला कि वो सामान जो है मुझे मिल गया और बाबा का शुक्रिया। और बाबा पे इतना विश्वास बढ़ा उसके बाद उनका कि सचमुच भगवान है इस धरा पे, सचमुच आप बोलते हैं कि भगवान है। बाबा जो है हमें बहुत सारे ऐसे अनुभव कराता है। फिर मैं सीधी बाबा के कमरे में गई, बाबा का शुक्रिया किया और बहुत बहुत धन्यवाद दिया बाबा का। बाबा के बहुत सारे ऐसे अनुभव हैं जो हमें। ओम शांति जी।